नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम शुरू में देखेंगे अगर आप 12 और 80G के लिए अगर आप फॉर्म सबमिट करना चाहते हैं digital signature का यूज़ करके, तब क्या होता है कि यहाँ पे digital signature दिखाता नहीं है लॉगिन में। ओके, मतलब पीसी में अगर आप DSC अटैच करते हैं तो भी यहाँ पे दिखाता नहीं है। इसका रीज़न क्या है कि जो आपने EM signer download किया था ये स्टॉप्ड, इस, इसका जो स्टेटस है वो क्या है, स्टॉप्ड है सर्विस। देखिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ये जो दिख रहा है ना ये सर्विस स्टेटस, ये स्टॉप्ड है। इसके वजह से भी एक रीज़न हो सकता है कि यहाँ पे आपका digital signature नहीं आ रहा है। तो इसको, ये जो स्टॉप्ड है इसको रनिंग में कैसे बदले, जब तक यहाँ पे स्टॉप्ड के जगह पे रनिंग आएगा नहीं तब तक यहाँ पे DSC दिखाएगा नहीं। तो इसके पहले आपको क्या करना है, वहाँ पे रनिंग लाने के लिए आपको ये जो टास्क, टास्क बार है यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद टास्क मैनेजर में जाना है। टास्क मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पे देखिए सर्विस जो दिख रहा है ना, ये सर्विस, ये सर्विस, यहाँ पे सर्विसेज में आना है और यहाँ पे ढूंढना है EM signer कहाँ पे दिखेगा आपको। तो ई टाइप कीजिए तो देखिए ई से रिलेटेड सारी चीज़ें आ गई यहाँ पे। तो देखिए ये EM bridge यहाँ पे आना है और यहाँ पे डबल क्लिक करना है, ठीक है, या फिर राइट क्लिक कीजिए यहाँ पे और स्टार्ट बोलिए, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे आएंगे हम इस एप्लीकेशन के ऊपर, इसको हम क्लोज करेंगे अभी और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद देखिए यहाँ पे रनिंग का ऑप्शन आ गया है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पे DSC आ जाएगी, हमने DSC अटैच किया है। तो देखिए अभी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे digital signature दिखा रहा है यहाँ पे, और सर्टिफिकेट के अंदर यहाँ पे भी दिखना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे पासवर्ड डालिए और पासवर्ड डालने के बाद साइन इन कीजिए। ओके, तो इस तरह से आप आपकी प्रॉब्लम जो DSC register करने में या फिर फॉर्म सबमिट करने में आ रही है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी नहीं हो रहा है तो मुझे टेक्निकल हेल्प के लिए कॉल कर सकते हैं, लेकिन हेल्प पेड होगी, फ्री नहीं होगी। फ्री चाहते हैं तो गूगल पे सर्च कीजिए, कहीं ना कहीं सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। पैसे देने की इच्छा है तो कॉल कीजिए, हेल्प मिल जाएगी आपको। ओके, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।